आयुर्वेद में pregnant वुमन के लिए गर्भिणी परिचर्या के बारे में बताया गया है और उसमें pregnant वुमेन के लिए डूज डोंट्स सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। तो उनमें से कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी ताकि आप आयुर्वेद को समझें और उसको अपने जीवन में अपनाकर अपनी प्रेगनेंसी को स्वस्थ, सुरक्षित रख सकें और फिर इंजॉय कर सकें अपनी ज़िंदगी को। तो आइए शुरू करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है YouTube mom चैनल में। क्या आप हमारा ट्यूसडे स्पेशल पोस्टपार्टम एपिसोड देख रहे हैं? अगर नहीं देखा है अब तक तो आप ट्यूसडे स्पेशल एपिसोड्स को जरूर देखें क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बड़े प्रैक्टिकल आइडियाज हैं जो मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहला जो बिंदु है वो फर्स्ट ट्रिमेस्टर से चालू होता है। तो फर्स्ट ट्रिमेस्टर में बारह हफ्तों तक थोड़ा सा रिस्क रहता है। कहते हैं स्टडीज़ में डेटा बताते हैं कि जितने भी मिसकैरेजेस होते हैं उनमें से 60 परसेंट फर्स्ट ट्रिमेस्टर में ही होते हैं। कई बार खान पान की असावधानी, कई बार रहन सहन की, कई बार हार्मोनल अप्स एंड डाउन्स की वजह से मिसकैरेज होता है। तो इस महीने आपको स्पेशल केयर करनी है, कूल फूड खाना है। कोई भी गर्म फूड जैसे सहजन की सब्जी, बैंगन, ज़्यादा बैंगन, पाइनएप्पल, पपाया, कुछ इस तरह की चीज़ें नहीं खानी है। ज़्यादा गर्म तरीके से जैसे कि हॉट हॉट चाय, दूध, कॉफ़ी आपने ले ली, इस तरीके से चीज़ों को नहीं लेना है। कूल फूड खाना है। बहुत ज़्यादा गर्म मसालों का इस्तेमाल नहीं करना है। जो स्पाइसेस काफ़ी गर्म मानी जाती हैं उनको बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। आयुर्वेद में ये भी कहा गया है कि pregnant महिलाओं को क्रेविंग्स आती हैं। डेफिनेटली आपको भी आती होंगी। हर pregnant महिला को किसी ना किसी चीज़ की क्रेविंग ज़रूर होती है। तो क्रेविंग को ज़रूर पूरा करना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। सपोज आपको चिप्स खाने की क्रेविंग है, सपोज हमने एक एग्जांपल लिया क्योंकि एक अनहेल्दी चॉइस है, उसमें ट्रांस फैट होता है, आपके डाइजेशन को बिगाड़ देगा, हो सकता है आपको वॉमिट हो जाए, लेकिन थोड़ी मात्रा में आप चिप्स ज़रूर खा लीजिए। इसके बाद बार बार अगर मन करता है तो आप घर में बना के सही तरीके से बनाकर खा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि उसके साथ कुछ सलाद रख लें। जो भी अनहेल्दी फूड की क्रेविंग होती है उसके साथ एक हेल्दी फूड का कॉम्बिनेशन ज़रूर रखें ताकि बैलेंस हो सके। तो क्रेविंग्स को अगर नहीं पूरा किया जाता तो आयुर्वेद में बताया जाता है कि बच्चे में विकृति की संभावना होती है, इसलिए आप क्रेविंग्स पर ध्यान दें और बहुत ज़्यादा फूड ही ना हो, बहुत ज़्यादा फूड सेंट्रिक माइंडसेट ना रखें, चूजी ना हो, इससे क्रेविंग्स बढ़ेगी। बहुत ज़्यादा मीठा या बहुत ज़्यादा खट्टा कि अगर आपको क्रेविंग होती है तो आपको उसको कंट्रोल करना है, बहुत कम मात्रा में खाना है क्योंकि ये आपकी प्रेगनेंसी को नुकसान पहुंचा सकता है। आपका रूटीन क्या होना चाहिए अकॉर्डिंग टू ayurveda? आपका मॉर्निंग रूटीन होना चाहिए। इससे बच्चे के अंदर सात्विक, बहुत ही शालीन, बहुत ही संस्कारी स्वभाव डेवलप होता है। आप अर्ली मॉर्निंग का रूटीन रखती हैं तो बच्चा भी शांत होता है और आपका भी मूड बहुत अच्छा रहता है। थोड़ा ध्यान करना, थोड़ा धार्मिक आध्यात्मिक वातावरण रखना अपने घर में और ऐसी बुक्स पढ़ना, ऐसा लिटरेचर पढ़ना, ऐसा म्यूजिक सुनना आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगली महत्वपूर्ण बात है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कूल रहने के लिए, शांत रहने के लिए, समस्याओं को दूर करने के लिए हल्की मसाज बहुत ज़रूरी है। तो प्रेगनेंसी में जब भी आपको आवश्यकता लगे पैरों की, पीठ की, शोल्डर की आप मसाज ज़रूर करवाएं। इससे आप काफ़ी रिलैक्स्ड फील करती हैं और एक क्वालिटी लाइफ एंजॉय कर पाती हैं। आशा करती हूँ कि आप इन चीज़ों को समझेंगे और अपने जीवन में अप्लाई करके ढेर सारी पॉजिटिविटी गेन करेंगे। Stay tuned with us, take care, bye bye.